हेलो दोस्तों दोस्तों Jammu and Kashmir service selection board की तरफ से एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आई है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड। पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करूंगा। वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। दोस्तों Jammu and Kashmir service selection board ने आज एक नोटिफिकेशन निकाली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड, और ये सप्लीमेंट्री डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगी CLASS-IV के पोस्ट्स के लिए। यहाँ पर इस नोटिफिकेशन में कहा गया है कि जिन कैंडिडेट्स की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किसी भी वजह से मिस हुई है सेवनटीन्थ फरवरी 2022 से लेकर ट्वेंटी एट्थ फरवरी 2022 तक, यानी जिन CLASS-IV के कैंडिडेट्स की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इन डेट्स के दरमियान होने वाली थी और वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किसी भी वजह से मिस कर गए, इन सारे कैंडिडेट्स को एक और मौका दिया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। अब जो नई डेट रखी गई है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, वो रखी गई है eleventh and twelfth March 2022। एक बार फिर से कहें कि जिन कैंडिडेट्स की CLASS-IV की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मिस हुई थी सेवनटीन फरवरी से लेकर ट्वेंटी एट्थ फरवरी 2022 तक, इन ही कैंडिडेट्स को कहा गया है कि इनको फाइनल मौका दिया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। इनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इलेवन से लेकर ट्वेल्थ मार्च को होने वाली है। साथ में यहाँ पर यह भी कहा गया है कि सिर्फ और सिर्फ यही कैंडिडेट जो हैं वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आ सकते हैं। अगर इसके अलावा भी किसी और कैंडिडेट की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इससे पहले मिस हुई थी तो वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं आ सकता है। दोस्तों अगर आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड भी करना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहां से आप इसको अच्छे से डाउनलोड करें और फिर इसको पढ़ें। तो दोस्तों ये थी एक इम्पोर्टेंट अपडेट JKSSB की तरफ से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर आप डेली वीडियोस, अपडेट्स, नोटिफिकेशंस पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।